आईपिल 2020 अपने पूरे रंग में आ चुका है इस सीजन में अब तक 22 मुकाबले खेले जा चुके हैं जहां बल्ले बाजी में केल राहूल, मैयंका ग्रवाल फॉर्म में चल रहे हैं तो कई खिलाडी खुद को साबित करने में लगे हुए हैं सभी खिलाडियों के लिए सीजन एक सा नहीं है, फ्लॉप बल्ले बाजों को सोचल मीडिया पर दर्शक ट्रोल कर रहे हैं हाला कि इस बार ट्रोलर्स ने राजिस्तान रॉयल्स के युवा बल्ले बाज यशश्वी जैसवाल को ट्रोल कर दिया आईपियल 2020 में जैसवाल की शुरुवात अच्छी नहीं रही है, पिछले तीन मैचों में यशश्वी ने सिर्फ 40 रन बनाए है शुकरवार को दिली कैप्टल्स के खलाफ खेले गए मैच में उनकी पारी के बार ट्विटर पर ट्रोलर्स उनका मजाक उड़ाने लगे ट्विटर पर पूर्व क्रिकेटर और कॉमेंटेटर अकास शोपड़ा ने इस पर आपती जताई अकास शोपड़ा ने ट्विट कर कहा थोड़ा दिल दिखाईए सिर्फ इतना ही आपसे कहूंगा कि इस यूवा बलेबास को अकेला छोड़ दें और मुझे यकीन है कि सीनियर क्रिकेटर मजाक समझ और सह सकने हैं लेकिन 19 साल के खिलाड़ी से वैसी ही उमीद रखना बेइमानी होगी हाला कि उसके बाद भी यूजर्स ने ट्रोलिंग जारी रखी अकाश चोपड़ा ने कहा कि एक 19 साल के खिलाड़ी का मजाक उड़ाने से पहले खुद को देखो और पूछो कि जब तुम 19 साल के थे तो तुम क्या कर रहे थे हाकाश चोपड़ा ने कहा कि एक शश्वी जैसवाल अंडर 19 में भारत का प्रतिनित्व कर चुका है और वर्ल्ड कप में मैन आप दे टूनमेंट भी था साथी लिस्टे क्रिकेटर में मुंबाई के लिए 12 शतक भी जड़ चुका है पिछले मुकाबले में दिल्ली के खलाव राजिस्तान की ओर से ओपनिंग करने के लिए आई अशश्वी ने 34 रनों की पारी खेली जिसमें एक चौका और दो चक्के शामिल थे लेकिन इसके लिए उन्होंने 36 गेंदे खेली क्रिकेट के छोटे फॉर्मेट T20 के लिहास से इसे अच्छा स्कोर नहीं माना जा सकता हाला कि उनके सामने कगीसो रबाडा, आर अश्विन, एन्रिच, नौर्किया जैसे बहतरीन अंतर राष्टे गेंदबास थे साथ ही राजिस्तान के दिग्गस बल्ले बाजबी को एक खास प्रदर्शन नहीं दिखा पाये थे और जल्दी जल्दी अपना विकेट गमा बैठे थे, जिसके कारण यह शश्वी दवाव में दिखे ऐसे में उम्मीद की जा सकती है, वो अपने प्रदर्शन से सभी ट्रोलर्स को करार अजवाब देंगे फिलहाल के लिए इतना ही बाकी की IPL से जुड़ी तमाम अपडेट के लिए बने रहे हैं हमारे साथ और सब्सक्राइब कीज़े हमारा चैनल TV9 भारतवर्ष झाल झाल